ऐसी नरसरी जहाँ से आप fruit के plants online बाइ कर सकते हो आपको यहाँ से wholesale and retail में भी plants मिल जाते है यह fruit plant की बहुत बड़ी नरसरी है जहाँ पे आपको हर एक प्रकार के fruit के plants मिल जाते है जो भी plants देख रहे हो सभी fruit के plants है और सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ से आप online fruit के plants buy कर सकते हो आपको in plant की home delivery हो जाएगी अगर किसी को ज़्यादा quantity में plants चाहिए तो यहाँ से wholesale में भी आप buy कर सकते हो अगर आपके garden में वगर लगाने के लिए आपको थोड़े कम quantity के plants वगर चाहिए तो आप retail में भी यहाँ से buy कर सकते हो यह जो nursery है वो West Bengal में अगर आप nearby area में रहते हो तो वहाँ पे आप directly जाके plants buy कर सकते हो आपके shipping के जो charges से वो बच जाएगे अगर आप दूर रहते हो और आपको plants buy करने है तो online आपको यह provide करेंगे shipping charges add करके जो भी होगा वो आपको यह बता देंगे All over India में सभी जगे delivery available है यह nursery का address है अगर आप लोगों को plant पसंद आते हो तो वहाँ पे जाके आप visit करके plants buy कर सकते हो otherwise online आप इनसे मंगवा सकते हो mobile number दिया हुआ है यह एक genuine plant nursery है अगर आप यहाँ से plants वगर बाय करते हो तो आपको bill भी दिया जाएगा इनके यहाँ पे जो plants है वो छोटे ही है और उनको fruits लगे हुए देख सकते हो आप यह जो plant है यह red बाता भी fruit plant है देखिए plant छोटा ही है और उसको fruit आ चुका है जो कि आप सिप कुंडी में लगा के भी उनसे fruits ले सकते हो वीडियो में आपको आगे देखने मिलेगा आप देख सकते हो कि यह थाय का लपती चिकु का plant है जो कि बहुत ही छोटा plant है और उसको भी fruits आ चुके और नई कलिया भी आ रही है जिससे की नए fruits बनेंगे अगर आपके पास में ज़्यादा space नहीं है और छोटे से space में आपको ज़्यादा fruits लेने तो यह plants आपने definitely buy करने चाहिए इस nursery से यह sweet melta lemon का plant है जो कि एक बहुती बढ़िया सा fruit है आप इभी आप देख सकते हो कि plant छोटा ही हो और उसको fruits आये हुए इन्होंने यह plant है वो कुंडी में लगा है यह देखिए आप भी इसी तरह से इनके यहां के जो plants है वो कुंडी में लगा के उनसे fruits ले सकते हो इसी तरह की और भी बहुत सारी different varieties है इनके पास में fruits की सब्सक्राइब fishes and plants so you can see our upcoming videos यह जो fruit plant है यह Swiss star का plant है यहां पे भी आप देख सकते हो कि छोटा ही plant है उसको fruits आ चुके क्योंकि इनके पास में जो भी plants है सबी grafting की हुए plants है उसके वज़े से plant छोटा ही होता है और उनको fruits आ जाते है और यह कुंडी में लगा के भी आप इनसे fruits ले सकते हो यह अंजीर का plant है देख सकते हो आप plant कितना छोटा है और कितने सारे fruits आ होए इसको पे मैं एक बात add करना चाहूँगा कि जो भी fruit के plants होते है उनको direct sunlight की requirement होती है plants को fruit को develop करने के लिए उसके वज़े से इन plant को ऐसे जगे पे रखी है जहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा sunlight आता हो तब ही आपको अच्छे quantity में fruits मिलेंगे अगर आप इन plants को sunlight वाले एरिया में रखते हो तो आपको पता चलेगा कि इनको बहुती कम quantity में fruits आते है ज़्यादा से ज़्यादा quantity में fruits लेने के लिए और plant को healthy रखने के लिए आपको direct sunlight वाले एरिया में रखना होगा अनादर चिकू plant की variety है यहाँ पर भी आप देख सकते हो कि इनको fruits आ चुके है इसे एक दो plant नहीं है तो सभी plants को almost fruits आ चुके है यहाँ पर आप देख सकते हो कि plant को साइज है वो कितना है तो plant भी दिखने में बहुती healthy दिख रहा है इनके पास में जितने भी varieties के fruits के plants है सभी के नाम मैंने mention किये स्क्रीन पर आप देख सकते हो अगर आप लोगों को कुछ doubt है तो आप directly उनसे contact करके पूछ सकते हो so friends यह थी आज के हमारी fruit plant nursery आप यहाँ पर जाके plants buy भी कर सकते हो otherwise आप online भी मंगवा सकते हो बहुत सारे लोगों के हमें comments आएक थे कि fruit plant nursery के बारे में बताईए तो यह वाली fruit plant nursery है friends आप लोगों के लिए dedicatedly वीडियो बनाया यह वाला friends अगर वीडियो अच्छा लगा तो like कीजिए, share कीजिए सो बाकि लोगों भी पता चले इस nursery के बारे में अगर उनको fruit plants वगरे बाय करने है, online बाय करने है तो इस nursery से वो बाय कर सकते है उपर में जो circle दिया उस पे क्लिक कीजिए और fishes and plants चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही कुछ नए-ने वीडियो देखने के लिए देखते रहे है fishes and plants अठेब के लिए प्रड़ाइब के लिए और आप बाय के लिए सब्सक्राइब के लिए और यजिए प्रॉबस्त